हाँ जी, हे हेलो वन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope मेरे सारे भाई बहन बढ़िया ही होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हमेशा की तरह bitcoin के बारे में, मार्केट से आई कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में जिनको छान कर मैं आपके लिए लाया हूं, और बड़ी बड़ी कंपनियां भी bitcoin के फ्यूचर को लेकर क्या कह रही है उसके भी बारे में डिस्कस करेंगे। आपके इंट्रो में सब कुछ जानोगे, तो चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं। और मेरे भाई देखो, अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो ना, ज्यादा दिमाग मत लगाना, बिना सोचे समझे इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, और इसके बाद में एक जरूरी काम तो कर ही लेना कि हमारे टेलीग्राम चैनल को जाकर ज्वाइन कर लेना, जहां पर मैं मार्केट से आने वाली सारी इंपॉर्टेंट एंड इमरजेंसी अपडेट, मान लो अगर कल ना bitcoin को लेकर कुछ सीरियस अपडेट आ गई, कुछ इमरजेंसी अपडेट आ गई, तो ये सारी अपडेट्स मैं आपको टेलीग्राम पर जल्दी से शेयर कर देता हूं, तो जरूर से टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। इसका जो लिंक है वो आपको मेरी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाके जरूर से ज्वाइन कर ही लेना। अब बात करते हैं थोड़ा ओवरऑल मार्केट के बारे में। देखो आज के दिन मौसम थोड़ा सा ठीक चल रहा है मार्केट के अंदर भी और मेरे घर के बाहर भी, यानी कि थोड़ा सा सुहावना दिख रहा है मार्केट का मौसम, और साथ ही वेदर भी अच्छा चल रहा है, मानसून आने वाला है। चलो bitcoin की बात करते हैं। देखो साहब, bitcoin अभी 60,000 के लेवल को मेंटेन करके रखा है, और जब तक ये 60,000 के ऊपर है ना, तब तक आप ये मान के चलो कि ये जो रेंज बाउंड हमें पिछले तीन महीने से चलते हुए देखने को मिल रही है ना, ये देखो इतनी बड़ी रेंज बाउंड है, तो जब तक हम इसके ऊपर है ना तब तक तो कोई ऐसी घबराने वाली बात नहीं है। अगर bitcoin इस 60,000 के सपोर्ट को ब्रेक करके नीचे चला आता है तो मेरे भाई हमने पहले भी पढ़ा है, पिछले चार पांच सालों में देखा है कि जब भी एक बड़ी रेंज बाउंड टूटती है तो उसके बाद में एक बड़ा तूफान आता है। अगर ये ऊपर की साइड टूटी तो भैया bitcoin इजीली आपको एक दो महीने के अंदर लगभग नब्बे हजार या एटी फाइव थाउजेंड तक देखने को मिल सकता है। और अगर इसका उलट हुआ, यानी कि अगर हम सिक्सटी फाइव थाउजेंड के नीचे कोई भी वीकली क्लोज दे देते हैं तो ये मार्केट के लिए काफी बुरी खबर होगी। अड़तालीस हजार के दर्शन भी हमें देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि रेंज बाउंड इसी तरीके से काम करती है। फिलहाल तो थोड़ा सा पॉजिटिव है वो, ऐसा कोई रोने धोने वाला मार्केट अभी नहीं हुआ है, क्योंकि हम सिक्सटी थाउजेंड के ऊपर ही चल रहे हैं और डेली क्लोज भी कहीं ना कहीं हमें सिक्सटी थाउजेंड के ऊपर ही देखने को मिली है, तो अभी तक तो कोई ऐसी घबराने वाली बात हुई नहीं है। अच्छा, एक अपडेट टेलीग्राम पर ऑलरेडी मैंने कल शेयर करी दी थी, आपने देख लिया होगा कि वेनेक जो है, जो कि अभी bitcoin वगैरह की ईटीएफ जो है अप्रूव करवा चुकी है, ईटीएफ जो ऑफर करती है ना कंपनी, वो है वेनेक। इसने solana की ईटीएफ के लिए फाइलिंग कर दी है। अब भैया ये समझो तो अपडेट बहुत तगड़ी है, क्योंकि अभी तक इथीरियम की ईटीएफ को लेकर ही सस्पेंस बना हुआ था दो तीन महीने पहले तक तो कि भैया अप्रूव होगी या नहीं होगी इथीरियम की ईटीएफ, वो अप्रूव हो गई है। तो उसके बाद में अब solana की ईटीएफ दायर की गई है, और अगर solana की ईटीएफ दायर होती है तो भैया जो ईटीएफ के काफी जाने माने प्रख्यात विख्यात एरिक सर है, उन्होंने ये कहा है कि ये मान सकते हो कि भैया अल्ट कॉइन का वॉल स्ट्रीट के अंदर कहीं ना कहीं दबदबा बन सकता है, या फिर कहीं ना कहीं इसकी एक बड़ी एंट्री हो सकती है। लेकिन साथ ही इन्होंने ये भी कहा है, किसने, एरिक सर जो कि ब्लूमबर्ग के काफी बड़े सीनियर एनालिस्ट है ईटीएफ के, उन्होंने ये कहा है कि सब इतना इजी नहीं है ये solana का ईटीएफ अप्रूव करवाना, क्योंकि इसके लिए या तो पूरी एडमिनिस्ट्रेशन को ही चेंज करना पड़ेगा या जो सिक्योरिटी रेगुलेटर हेड है उसको चेंज करना पड़ेगा, तभी जाके हम मान सकते हैं कि भैया जो जो ईटीएफ है solana की वो अप्रूव हो सकती है। और अभी मोटा मोटा ये बताया जा रहा है कि इस साल तो आप छोड़ ही दो, ठीक है, दो के बारे में बात की जा रही है कि 2025 तक शायद आ सकती है। फिलहाल इस साल की आप नहीं बात करो, ऐसा इन्होंने कहा है। अब ना सिर्फ solana की ईटीएफ बल्कि माइक्रो स्ट्रेटेजी को 2x से लॉन्ग 2x से शॉर्ट करने की ईटीएफ भी दायर की गई है टी रेक्स ग्रुप के द्वारा। ये भी एक ईटीएफ कंपनी है जो कि ईटीएफ मार्केट में लाई थी। उन्होंने भी माइक्रो स्ट्रेटेजी, माइक्रो स्ट्रेटेजी क्या है जानते ही होंगे, माइकल सेलर वाली कंपनी जो कि हर दो चार महीनों के अंदर bitcoin की बड़ी क्वांटिटी में बाइंग करती रहती है। इनका ये ईटीएफ लाने की बात करें, यानी कि इस कंपनी को लॉन्ग या शॉर्ट कर सकते हो हमारे ईटीएफ के जरिए। तो भैया ऐसा भी कुछ अभी मार्केट में होने जा रहा है। अब बात करें अगर ब्लैक रॉक के बारे में, अब देखो ब्लैक रॉक के बारे में मुझे कोई इंट्रोडक्शन देने की जरूरत नहीं है, कितनी बड़ी कंपनी है और इन्हीं की वजह से भैया बियर मार्केट खत्म हुआ था। मैं तो ये आज भी मानता हूं, आप मानो या मत मानो, ठीक है। तो ब्लैक रॉक के जो अभी एग्जीक्यूटिव्स है उन्होंने ये कहा है कि फिलहाल जो गोल्ड का मार्केट है ना उससे भी 10 गुना कम हमारा क्रिप्टो का मार्केट है और bitcoin जो है एक तरीके का नेसेंट एसेट है। तो बेसिकली इन्होंने bitcoin के मार्केट को गोल्ड के मार्केट से कंपेयर करा। इन शॉर्ट आपको बताऊं तो भैया इन्होंने यही कहा कि भैया ज्यादा उदास मत रहो, bitcoin का मार्केट अभी भी छोटा है, कहीं ना कहीं आगे आने वाले कुछ ही सालों के अंदर bitcoin का मार्केट गोल्ड की मार्केट को भी पछाड़ सकता है। तो कहीं ना कहीं ब्लैक रॉक की तरफ से ये थोड़ा सा हमें मोटिवेशन मिला है, या फिर इन्होंने एक वीडियो रिलीज करा है बताने के लिए कि भैया bitcoin कहीं ना कहीं बुलिश ही है। इसके अलावा देखो बहुत सारे लोग अभी अलग अलग एक्सचेंज के ऊपर ट्रेड करते हैं, क्योंकि एक एक्सचेंज के ऊपर पैसा रखना तो वैसे भी सही डिसीजन नहीं होता है। तो देखो अभी एक और एक्सचेंज मार्केट में काफी धूम मचा रहा है, बड़े बड़े जो शार्क्स है, वेल्स है, वो भी इस एक्सचेंज को चुनने लगे हैं। कौन सा एक्सचेंज है? फ्लिपस्टर। अब देखो एक एक्सचेंज के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है कि भैया वो यूजर का एसेट सही से संभाल के रखे, यानी कि उनका जो एसेट है वो उस एक्सचेंज पर कहीं ना कहीं सिक्योर रहे, क्योंकि एफटीएक्स कांड हमने देख लिया था। तो ये क्या करते हैं कि भैया हर बार अपना जो प्रूफ ऑफ रिजर्व है वो शेयर करते रहते हैं। तो यहां पर मैं इसको अभी रिफ्रेश कर चुका हूं, यहां पर आप देख सकते हो कि इनकी जो भी रिजर्व है उसका ये प्रूफ देते रहते हैं, यानी कि प्रूफ ऑफ रिजर्व वाला फंडा समझ लो। साथ ही इन्होंने ब्लॉकचेन एड्रेस वगैरह डाला हुआ है, तो यानी कि आपका एसेट इसके ऊपर सेफ रहेगा। अब ये तो बात होगी कि आपका पैसा सेफ रहेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि भैया फीस वीस कितनी है, तो इन्होंने साफ साफ ये बताया है और साफ साफ इन्होंने पहले भी अनाउंसमेंट कर दिया कि भैया इनकी तरफ से ना तो कोई टेकर फीस ली जाएगी ना ही कोई मेकर फीस ली जाएगी, यानी कि जीरो टेकर और मेकर फीस इन्होंने लगाई हुई है। साथ ही इनका जो डिपॉजिट फी है, विड्रॉल फीस है, वो भी बहुत कम इन्होंने दी हुई है, जो कि काफी अच्छी बात है। साथ ही अगर आप इस एक्सचेंज के थ्रू और अर्निंग करना चाहते हो तो यहां पर अर्न इनका सेक्शन आप देख सकते हो, जिसके अंदर आपको एस्टिमेटेड अर्निंग जो है वो 20% के आसपास देखने को मिल रही है। एपीआर जो है वो 20% की है और एक एक्सचेंज अगर आपको 20% की एपीआर दे रहा है तो वो बहुत अच्छी बात है। देखो बहुत से एक्सचेंज आपको 30-40% वो फेक होता है, उसके ऊपर मत जाया करो। मैक्स टू मैक्स आप 15-20 का मान सकते हो, इतना ही एपीआर एक एक्सचेंज दे पाता है। तो कहीं ना कहीं ये जो है अपना मैक्सिमम ट्राई करें। तो अब करना क्या है, देखो भैया अगर आपको ये अच्छा लग रहा है एक्सचेंज, काफी अच्छा मिनिमलिस्टिक है, इजीली आप जिस तरीके से आप बाकी एक्सचेंजों के अंदर ट्रेड करते हो, इसके अंदर तो बहुत सिंपल सा यूजर इंटरफेस दिया गया है। तो आपको क्या करना है मेरे भाई, जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका मैंने लिंक डाल दिया है। अगर आप उस लिंक पर क्लिक करके अकाउंट बनाओगे तो आपको एक अच्छा खासा वेलकम बोनस मिलेगा। तो अगर आपकी इच्छा है कि फ्लिपस्टर में मेरे को अकाउंट बनाना है तो भैया जाओ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, जाके तुरंत से अकाउंट बना लेना। बाकी ओवरऑल एक्सचेंज काफी अच्छा है, आपको ये देखने को मिल जाएगा। और बाकी इनके जो अनाउंसमेंट वगैरह है वो आते जाते रहते रहते हैं कि भैया देखो टोन नेटवर्क डिपोजिट फ़ीड वगैरह, तो इनके जो भी अनाउंसमेंट है वो आपको अनाउंसमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे। इसके अलावा देखो अभी क्रेकन एक्सचेंज के जो सीईओ है ना भाई साहब, उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के कैंपेन में भागीदारी दी है, यानी कि उन्होंने एक मिलियन डॉलर की क्रिप्टो राशि दी है ट्रंप के कैंपेन के अंदर। और इससे पहले जो जेमिनी एक्सचेंज के फाउंडर थे उन्होंने दो मिलियन डॉलर की फंडिंग दी थी ट्रंप कैंपेन के अंदर। तो ये बता रहा है कि भैया जो बड़े बड़े एक्सचेंजों के सीईओ है, जो बड़े एग्जीक्यूटिव्स है, वो भी अभी क्या कर रहे हैं, ट्रंप को जिताने के ऊपर जोर दे रहे हैं। कहीं ना कहीं ट्रंप अगर जीतेंगे तो ये क्रिप्टो कम्युनिटी के लिए एक काफी बड़ा बुलिश साइन होगा। और देखो कल यूएस के प्रेसिडेंशियल डिबेट हुई थी, यानी कि हर बार की तरह जब भी यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होते हैं उस समय डिबेट भी होती है। तो डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडेन साहब थे उनके बीच में डिबेट हुई। डिबेट के अंदर बेसिकली इन्होंने बहुत तीखी नोकझोंक करी, पर्सनल इन्होंने कमेंटबाजी भी करी। बाइडेन साहब ने पर्सनली ट्रंप साहब के ऊपर काफी एलिगेशन लगाए, तो मतलब काफी तीखी नोकझोंक थी। समरी यही है कि कहीं ना कहीं जो ट्रंप साहब है वो बाइडेन के ऊपर हावी होते हुए दिखे, तो कहीं ना कहीं ये हमें संकेत दे रहा है अगर बाइडेन चुनाव हारते हैं और ट्रंप जीतते हैं तो ये एक क्रिप्टो कम्युनिटी के लिए काफी बड़ा उत्सव होने वाला है, क्योंकि भैया अमेरिका के अंदर अगर क्रिप्टो कम्युनिटी के लिए कुछ पॉजिटिव होगा तो इसका इंपैक्ट ओवरऑल ग्लोबल मार्केट के ऊपर पड़ने वाला है। तो ये एक बात हो गई। बाकी देखो आज के दिन मार्केट में यही काम की अपडेट्स आई है और ऐसी कोई काम की अपडेट आई नहीं। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, टेलीग्राम को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।